इस वीडियो में हम समस्थानिक और समभारिक के बारे में पढ़ेंगे, जिसे अंग्रेजी में Isotopes and Isobars कहा जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। आपने पिछले वीडियो में देखा कि किसी तत्व की परमाणु संख्या और द्रव्यमान संख्या क्या होती है। आपने यह भी देखा कि हर तत्व की परमाणु संख्या अलग होती है। इसी तरह हम प्रकृति में कुछ ऐसे तत्व भी पाते हैं जिनकी परमाणु संख्या एक होती है, पर उनकी द्रव्यमान संख्या अलग-अलग होती है। आइए एक उदाहरण देखते हैं। हम हाइड्रोजन तत्व को लेते हैं। हाइड्रोजन तत्व के तीन परमाणविक स्पीसीज होते हैं, प्रोटियम, ड्यूटेरियम एंड ट्रिटियम। इनमें प्रत्येक की परमाणु संख्या एक है, पर इनकी द्रव्यमान संख्या अलग-अलग एक, दो और तीन है। इसी तरह कार्बन के दो परमाणविक स्पीसीज हैं, ट्वेल्व सी सिक्स और फोर्टीन सी सिक्स, और क्लोरीन के थर्टी फाइव सी एल सेवनटीन और थर्टी सेवन सी एल सेवनटीन। ऐसे तत्वों को समस्थानिक यानी कि Isotopes कहते हैं। हमने ऊपर जो उदाहरण देखे उसके आधार पर हम समस्थानिक को कुछ ऐसे परिभाषित कर सकते हैं। एक ही तत्व के परमाणु जिनकी परमाणु संख्या समान लेकिन द्रव्यमान संख्या भिन्न होती है, उनको समस्थानिक कहते हैं। उदाहरण के लिए हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक हैं, प्रोटियम, ड्यूटेरियम एंड ट्रिटियम। इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रकृति में कुछ तत्व के समस्थानिक शुद्ध पदार्थ के रूप में पाए जाते हैं और बहुत से तत्वों में समस्थानिक का मिश्रण होता है। समस्थानिकों के रासायनिक गुण समान लेकिन भौतिक गुण अलग-अलग होते हैं। प्रकृति में क्लोरीन दो समस्थानिक रूपों में पाया जाता है, जिनका द्रव्यमान पैंतीस यू और सैंतीस यू है और वो थ्री रेशियो वन के अनुपात में पाए जाते हैं। इसलिए हम क्लोरीन के द्रव्यमान को इन दोनों के औसत द्रव्यमान से दर्शाते हैं। आइए देखते हैं कैसे। पहले हम दिए गए अनुपात का योग निकाल लेंगे, जो यहाँ पर चार आएगा। उसके बाद सभी द्रव्यमानों के लिए अनुपात को भिन्न में बदल लेंगे, जो मिलेगा तीन बटे चार और एक बटे चार। फिर हम प्रत्येक द्रव्यमान को उसके भिन्न से गुणा करके उनका योग निकाल लेंगे, जो हमें औसत द्रव्यमान देगा, जो यहाँ पर 35.5 यूनिट्स आया है। अतः हम देख सकते हैं कि किसी तत्व के एक परमाणु का द्रव्यमान उस तत्व में मौजूद सभी परमाणुओं के औसत द्रव्यमान के बराबर होता है। आइए अब हम समस्थानिकों के अनुप्रयोग देखते हैं।
यूरेनियम के साथ समस्थानिक का उपयोग परमाणु भट्टी में ईंधन के रूप में होता है। कैंसर के उपचार में कोबाल्ट और एक समस्थानिक का उपयोग होता है। इसी प्रकार घेंघा रोग के उपचार में आयोडीन के साथ एक समस्थानिक का उपयोग होता है। इसे अपनी कॉपी में लिख लें। आगे बढ़ते हैं। अतः हम एक और तरह के तत्वों को देखेंगे जिनकी द्रव्यमान एक ही होती है। आइए एक उदाहरण लेते हैं। कैल्शियम की परमाणु संख्या 20 और आर्गन की संख्या 18 है, लेकिन दोनों की द्रव्यमान संख्या 40 है। हम ऐसे तत्वों को समभारिक अथवा आइसोबार कहते हैं, यानी तत्वों के इस जोड़े के अणुओं में कुल न्यूक्लियॉन की संख्या समान होती है। अतः अलग-अलग परमाणु संख्या वाले तत्वों को जिनकी द्रव्यमान संख्या समान होती है समभारिक कहा जाता है और अंग्रेजी में आइसोबार। इसको भी अपनी कॉपी में नोट कर लें। आइए एक बार दोहरा लें कि अब तक हमने क्या पढ़ा। हमने पढ़ा समस्थानिक और समभारिक के बारे में। हमें आशा है आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब कुछ प्रश्न करते हैं। प्रश्न कुछ इस प्रकार है। पहला प्रश्न, सोडियम की परमाणु संख्या 11 है और द्रव्यमान संख्या 23 है, तो इसमें होंगे चारों विकल्प में से कौन सा सही उत्तर होगा? फिर दूसरा प्रश्न है, क्लोरीन का इलेक्ट्रॉन वितरण होगा। यहाँ भी आपको चार विकल्प दिए हैं और चार में से एक विकल्प सही है। तो सोचिए इसका जवाब क्या होगा। समय समाप्त। देखते हैं इसका सही उत्तर क्या है। इसका सही उत्तर है पहले का सी और दूसरे का भी सी। तीसरा प्रश्न, ब्रेन ट्यूमर और कैंसर के इलाज में कौन सा समस्थानिक प्रयोग होता है? चारों में से कौन सा सही उत्तर है? चलिए अब इसका सही उत्तर देखें। इसका सही उत्तर है डी ऑप्शन। आइए अब एक और प्रश्न हल कीजिए। क्वेश्चन आपके सामने है। हमें यहाँ पर औसत द्रव्यमान संख्या ज्ञात करना है। तो वीडियो को रोकें और इस प्रश्न को खुद से हल करें। चलिए अब इसका सही उत्तर देखें। औसत द्रव्यमान संख्या कुछ इस प्रकार निकाली जाएगी और इसका सही उत्तर है 80 यूनिट। यह टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। आगे बढ़ने से पहले आपको कुछ क्वेश्चंस अपनी कॉपी में करने होंगे।